Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 18 अप्रैल 2020 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को हम आज डिस्कस करेंगे और जिस तरीके से आरबीआई ने कोरोना वायरस से अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए एक लाख करोड़ रुपए का दूसरा पैकेज जारी कर दिया है और ग्रामीण क्षेत्रों में निर्माण कार्यों को अनुमति दी गई है कुछ निर्देशों के साथ। और जिस तरीके से अब रूस में भी कोरोना वायरस पूरी तरीके से पैर पसार रहा है, ये सारी न्यूज़ हैं डिस्कस करने के लिए। इसके साथ ही हम एडिटोरियल पेज, बिजनेस पेज और स्पोर्ट्स पेज कवर करेंगे। वीडियो के लास्ट में आपको कुछ पॉइंट्स दिए जाएँगे, अगर आप चाहें तो उसको नोट कर सकते हैं या फिर उसका स्क्रीनशॉट लेकर नोट्स के तौर पर रख सकते हैं। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम नेशनल न्यूज़ देख लेते हैं। इसमें तीन नेशनल न्यूज़ हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट। पहला है कि अर्थ संकट टालने के लिए दूसरा पैकेज। कोविड नाइन्टीन जिस तरह से देश की इकोनॉमी के सामने चुनौती पेश कर रहा है, उससे लड़ने में भारतीय रिजर्व बैंक सरकार के कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है। तीन हफ्ते के भीतर केंद्रीय बैंक ने शुक्रवार को दूसरे पैकेज की घोषणा करके मंदी से आशंकित उद्योग जगत व वित्तीय संस्थानों में आत्मविश्वास जगाने का काम किया है। आरबीआई ने दो उपायों के जरिए छोटे उद्यमों, एनबीएफसी व मझोले उद्योगों को एक लाख करोड़ रुपए का फंड उपलब्ध कराने का इंतजाम किया है। रिवर्स रेपो रेट को चार फीसदी से घटाकर तीन दशमलव पचहत्तर फीसदी किया गया है। आरबीआई ने एनपीए नियमों में बदलाव किया है ताकि मौजूदा संकट में बैंकों व एनबीएफसी को राहत मिले और उन पर फंसे कर्ज का ज्यादा बोझ ना पड़े। केंद्रीय बैंक ऐसा माहौल बनाना चाहता है कि उद्योग जगत ऋण लेने और बैंक, बैंक देने के लिए तैयार रहे। आरबीआई की तरफ से की गई घोषणाओं का असल मकसद यही है कि बैंक व दूसरे वित्तीय संस्था मौजूदा संकट के बावजूद जरूरतमंद उद्योगों को कर्ज देने में कोई कंजूसी नहीं करें। 27 मार्च को भी रेपो रेट और बैंक रेट घटाकर बैंकों के पास काफी अतिरिक्त फंड उपलब्ध कराया गया था। शुक्रवार को रिवर्स रेपो रेट पर देय ब्याज की दर को चार फीसदी से घटाकर तीन दशमलव सात फीसदी कर दिया गया है। रिवर्स रेपो रेट ब्याज का वह दर है जो बैंकों को अतिरिक्त फंड आरबीआई के पास जमा कराने पर मिलता है। क्योंकि अब इस पर ब्याज कम मिलेगा, इसलिए बैंक ज्यादा से ज्यादा पैसा कर्ज देने की कोशिश करेंगे। और इसमें कुछ छोटे-छोटे से पॉइंट्स दिए गए हैं, जैसे कि पचास हजार करोड़ मिलेंगे सिडबी, नाबार्ड और एनएचबी को। गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां यानी एनबीएफसी को इन संस्थानों के माध्यम से पूंजी उपलब्ध कराई जाएगी। पचास हजार करोड़ बैंकों को मिलेंगे, जिसमें कि टीएलटीआरओ के माध्यम से बैंक इस रकम को एनबीएफसी और माइक्रो फाइनेंस कंपनियों को कर्ज देंगे।
अब नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में निर्माण कार्यों को अनुमति। गृह मंत्रालय ने मौजूदा देशव्यापी लॉकडाउन के दौरान कुछ और सेवाओं को अनुमति देने के लिए दिशा निर्देश जारी किया है। इनमें ग्रामीण क्षेत्रों में निर्माण गतिविधियाँ, जलापूर्ति, सफ़ाई के कार्य और गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थानों को कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटीज का संचालन शामिल है। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को पत्र लिखकर इस संबंध में ज़रूरी कदम उठाने को कहा है। उन्होंने राज्यों में अनुसूचित जनजातियों और वन क्षेत्रों में वनों पर निर्भर लोगों से माइनर फॉरेस्ट और नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को खरीदने व अन्य व्यवस्था करने को कहा है। तीन मई तक चलने वाले लॉकडाउन के दौरान इन गतिविधियों की मंजूरी रहेगी। गृह मंत्रालय ने ग्रामीण क्षेत्रों में निर्माण गतिविधियों को प्रारंभ करने, जलापूर्ति एवं सफ़ाई, पावर ट्रांसमिशन लाइन बिछाने और टेलीकॉम ऑप्टिकल फाइबर व केबल बिछाने के काम करने की भी अनुमति दी है। हाउसिंग फाइनेंस कंपनियाँ समेत विभिन्न गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थानों और माइक्रो फाइनेंस संस्थान को भी न्यूनतम स्टाफ के साथ काम करने को मंजूरी होगी। इसमें एक छोटा सा पॉइंट दिया गया है कि एनएच पर 20 से टोल वसूली। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने 20 अप्रैल से एनएच पर टोल वसूली फिर से शुरू करने का फैसला किया है। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने लॉकडाउन में फंसे लोगों की मदद के लिए अपनी क्षेत्र इकाइयों यानी कि फ़ील्ड यूनिट को ज़िम्मेदारी सौंपी है। अब नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, चीन से आई तिरसठ हज़ार पीपीई किट गुणवत्ता जाँच में फेल। चीन में निर्मित करीब तिरसठ हज़ार पीपीई किट भारतीय मानकों पर खरी नहीं उतरी है। कोरोना संक्रमितों के उपचार के लिए डॉक्टर व अन्य स्वास्थ्यकर्मी इन किट का प्रयोग करते हैं। इन किट में mask, eye shield, shoe cover, gown व ग्लव्स शामिल होते हैं। स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्रालय के सूत्रों के अनुसार शुक्रवार को बताया गया कि चीन से एक लाख सत्तर हज़ार पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यानी कि पीपीई किट की खेप भारत आई थी। इस, इनमें स्वास्थ्य कर्मियों के इस्तेमाल के लिए दिया गया दान भी शामिल था। गुणवत्ता की जाँच के लिए इन किट को रक्षा शोध एवं विकास प्रतिष्ठान यानी डीआरडीई ग्वालियर भेजा गया। सूत्रों के अनुसार गुणवत्ता जाँच के दौरान करीब तिरसठ हज़ार पीपीई किट मानकों पर मानकों पर फेल हो गई। गुणवत्ता जाँच में पास होने वाले पीपीई किट राज्यों को भेज दी गई है। केंद्र सरकार ने पीपीई बॉडी कवर ऑल की जाँच व प्रमाणन के लिए चार प्रयोगशालाओं को अधिकृत किया है। इसमें South India Textile Research Association, Coimbatore, DRI Gwalior, heavy vehicle factory Avadi Tamil Nadu व स्मॉल आर्म्स फैक्ट्री कानपुर शामिल है। सूत्रों ने बताया कि केंद्र सरकार ने दो लाख पीपीई किट सिंगापुर से मंगवाई है, जो जल्द भारत पहुँचने वाली है। तो ये नेशनल पेज की हमारे लिए तीन न्यूज़ थी। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं।
नेक्स्ट पेज है हमारा इंटरनेशनल पेज। इंटरनेशनल पेज में हमारे लिए चार न्यूज़ हैं। पहला है कि ट्रंप तीन चरणों में खोलेंगे अर्थव्यवस्था। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अपने देश की अर्थव्यवस्था को तीन चरणों में खोलने की योजना का ऐलान कर दिया है। उन्होंने लॉकडाउन से राहत देने और अर्थव्यवस्था को बहाल करने के लिए 18 पेज के दिशा निर्देश जारी किए हैं। ट्रंप ने गवर्नरों को लॉकडाउन से बंद पड़े अपने राज्यों में पाबंदियों से, पाबंदियों में धीरे धीरे ढील ढील देने की अनुमति दी है। इस समय कोरोना महामारी के चलते दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था ठप पड़ी है। इस देश की करीब पिचानवे फ़ीसदी आबादी भी घरों में कैद है। ट्रंप के इस ऐलान से एक दिन पहले ही अमेरिकी श्रम विभाग ने कहा कि करीब बावन लाख कर्मचारियों ने गत हफ़्ते बेरोजगारी लाभ के लिए आवेदन दिए हैं। अब तक करीब 2.2 करोड़ लोगों की नौकरी भी जा चुकी है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने इसी हफ़्ते यह आकलन जारी किया कि महामारी के चलते अमेरिकी अर्थव्यवस्था पाँच दशमलव नौ फ़ीसदी सुकड़ सकती है। राष्ट्रपति ट्रंप ने व्हाइट हाउस में गुरुवार को पत्रकारों से नियमित बातचीत में कहा कि आर्थिक दबाव के बीच लंबे समय तक लॉकडाउन से जन स्वास्थ्य पर बहुत गहरा असर पड़ेगा। अगर स्थितियाँ ठीक रहीं तो स्वस्थ अमेरिका काम पर लौटेंगे। हम पूरी तरह बंद करने की जगह ज़्यादा जोखिम वाले जगहों को ज़्यादा पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित कर रहे हैं, ऐसा बोला है डोनाल्ड ट्रंप ने। और इसमें जो तीन चरण दिए गए हैं, उनके बारे में देख लेते हैं। पहला चरण है, फ्लू जैसे लक्षणों और कोरोना के मामलों में चौदह दिनों तक गिरावट होने पर घरों में रहने के व दूसरी पाबंदियों को हटा सकते हैं। दूसरे चरण में वायरस के प्रति संवेदनशील लोगों को एक स्थान पर आश्रय देना, घरों में काम को प्रोत्साहित करना और सार्वजनिक स्थानों को बंद करना शामिल है। तीसरे चरण में स्वच्छ स्वच्छता की आदतों को बनाए रखते हुए सामान्य स्थिति बहाल करना, दूरी बनाए रखना, क्योंकि बिना लक्षणों वाले से संक्रमण का खतरा बरकरार रहता है। इसमें एक छोटा सा पॉइंट भी दिया गया है कि 24 घंटे में रिकॉर्ड 4500 से ज़्यादा मौतें। कोरोना महामारी से बुरी तरह जूझ रहे अमेरिका में बीते 24 घंटे में रिकॉर्ड पैंतालीस पीड़ितों ने दम तोड़ दिया। इससे पहले बुधवार को सबसे ज़्यादा दो हज़ार पाँच सौ उनहत्तर कोरोना रोगियों ने दम तोड़ा था। मरने वालों की संख्या गुरुवार तक बढ़कर चौंतीस हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा हो गई है, जबकि संक्रमित लोगों का यह आंकड़ा छह लाख अस्सी हज़ार के करीब पहुँच गया है। नेक्स्ट न्यूज़ है, मुद्रा कोष ने पाकिस्तान को फिर दिए एक दशमलव चार अरब डॉलर।
नकदी की समस्या से जूझ रहे पाकिस्तान के लिए कोरोना वायरस से पैदा महामारी से निपटने में मदद के वास्ते आईएमएफ ने 1.4 अरब डॉलर, लगभग ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए की सहायता राशि मंजूर की है। इस धनराशि से पाकिस्तान कोविड 19 महामारी से निपटने के लिए दवाएँ, ज़रूरी उपकरण और गरीबों के लिए खाद्यान्न खरीद सकेगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने यह फैसला पाकिस्तान के अनुरोध पर लिया है। यह धनराशि 6 अरब डॉलर की उस सहायता के अतिरिक्त है जो आईएमएफ ने जुलाई 2019 में पाकिस्तान को दी है। पाकिस्तान पिछले कई वर्षों से आर्थिक संकट का शिकार है और वैश्विक संस्थाओं व मित्र देशों से उधार लेकर अपने ज़रूरी काम कर रहा है। नेक्स्ट न्यूज़ है, अब मास्को में महामारी का अलर्ट। रूस में संक्रमितों की संख्या बत्तीस हज़ार के आंकड़े को पार कर गई है। पिछले 24 घंटे में 4070 लोग और संक्रमित हुए हैं। संक्रमितों में आधे मास्को और उसके आसपास के इलाकों के रहने वाले हैं। वहीं स्वास्थ्य अधिकारियों ने चेतावनी दी है कि आने वाले दो से तीन हफ्तों में हालात बद से बदतर हो सकते हैं। कोरोना से अब तक रूस में दो सौ तिहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। दुनिया भर में इस महामारी से एक लाख बावन हजार तीन सौ अट्ठाईस की मौत हो चुकी है और लगभग बाईस लाख तेईस हजार दो सौ चालीस संक्रमित हुए हैं। साढ़े पाँच लाख से ज़्यादा लोग ठीक भी हुए हैं। मास्को में नियमों को कड़ा करते हुए इस सप्ताह से डिजिटल परमिट प्रणाली की शुरुआत की गई है। कार या सार्वजनिक परिवहन से यात्रा के लिए इस प्रणाली के माध्यम से पास करना अनिवार्य होगा। चौथी न्यूज़ है हमारे लिए 200 दिन बाद धरती पर लौटे तीन अंतरिक्ष यात्री। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर 200 से ज़्यादा दिन बिताने के बाद तीन अंतरिक्ष यात्री सकुशल धरती पर लौट आए हैं। रूस का सोयुज यान तीनों अंतरिक्ष यात्रियों को लेकर शुक्रवार सुबह कजाकिस्तान के देझेक देझेक जान इलाके में उतरा है। सोयुज की यह लैंडिंग अपोलो 13 मिशन की नाकामयाबी के ठीक 50 सालों बाद हुई है। धरती पर लौटे लोगों में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के एंड्रयू मॉर्गन व जेसिका मीर और रूसी अंतरिक्ष एजेंसी रॉसकॉसमॉस के ओलेग स्क्रिपचुका हैं। मॉर्गन ने अपने पहले ही मिशन में के दौरान दो सौ बहत्तर दिन अंतरिक्ष में गुजारे। इस दौरान उन्होंने सात बार बाहर निकलकर अंतरिक्ष में चहलकदमी की। चार बार आईएसएस के अल्फा मैग्नेटिक स्पेक्ट्रोमीटर की मरम्मत की है। जेसिका मीर व ओलेग स्क्रिपचुका ने अंतरिक्ष में 205 दिन बिताए हैं। तो ये इंटरनेशनल पेज की हमारे लिए चार इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं।
नेक्स्ट पेज है बिज़नेस पेज। बिज़नेस पेज में चार न्यूज़ हैं हमारे लिए। पहला है आरबीआई के पैकेज से शेयर बाज़ार को राहत। कोरोना के कारण डामाडोल अर्थव्यवस्था के लिए रिज़र्व बैंक की ओर से दूसरे पैकेज की घोषणा शेयर बाजारों के लिए राहत लेकर आई है। शुक्रवार को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के 30 शेयरों वाले सेंसेक्स ने 1116 अंक की ज़बरदस्त बढ़त के साथ शुरुआत की है। हालाँकि बाद में मुनाफा वसूली के चलते इस, इसने बढ़त को हल्का सा गंवा दिया और नौ सौ छियासी दशमलव ग्यारह अंक की तेज़ी के साथ इकतीस हज़ार पाँच सौ अट्ठासी दशमलव बहत्तर पर बंद हुआ। एनएसई का निफ्टी दो सौ तिहत्तर दशमलव पचानवे की बढ़त के साथ नौ हज़ार दो सौ छाछठ दशमलव पचहत्तर पर बंद हुआ है। राहत पैकेज का सीधा असर निवेशकों की धारणा और बाज़ार पर दिखाई दिया। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से सकारात्मक संकेतों ने भी बाज़ार की गति बढ़ा दी है। अमेरिका में एक दवा को कोरोना के इलाज में कारगर पाए जाने की खबरों से निवेशकों की धारणा मज़बूत हुई है। तेरह दशमलव पैंतालीस फ़ीसदी के उछाल के साथ एक्सिस बैंक सेंसेक्स का टॉप गेनर रहा। ICICI bank, IndusInd bank, Maruti, TCS और कोटक बैंक के शेयरों में भी उछाल देखा गया। नॉन कन्वर्टिबल डिबेंचर से 8,500 करोड़ रुपए जुटाने के ऐलान से रिलायंस इंडस्ट्री के शेयरों में तेज़ी आई है। टीसीएस की तेज़ी में उसके उम्मीद से बेहतर तिमाही नतीजों की अहम भूमिका रही है। नेक्स्ट न्यूज़ है, कृषि उपज को मंडी तक पहुंचाएगा किसान रथ। लॉकडाउन के दौरान गेहूँ की कटाई और मड़ाई के बाद उपज को मंडियों तक ले जाने वाली दिक्कतों को दूर करने के लिए किसान रथ नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। इसके मार्फत किसान अपने मोबाइल ऐप से ट्रक, ट्रैक्टर और अन्य कृषि मशीनरी किराए पर बुलाकर बुला सकता है। मोबाइल ऐप कृषि व किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने शुक्रवार को यहां लॉन्च किया है। किसान रथ ऐप पर फ़िलहाल कुल पाँच दशमलव सात लाख ट्रक उपलब्ध हैं, जिन्हें किसान अपनी ज़रूरत के हिसाब से बुक कर सकते हैं। बुक करते समय ही ट्रांसपोर्टर से किराया, लोडिंग और अनलोडिंग के बारे में मोल भाव किया जा सकता है। किसान अपनी किसी भी उपज को अपनी ज़रूरत के हिसाब से संबंधित मंडियों में भेज सकता है। इसके अलावा किसान रथ ऐप पर कस्टम हायरिंग सेंटर भी दर्ज है। इसके मार्फत खेती की अन्य जरूरतों के लिए मशीनरी भी बुक की जा सकती है। ऐप पर चौदह हज़ार से अधिक कस्टमर हायर सेंटरों के बीस हज़ार से अधिक ट्रैक्टर भी रजिस्टर्ड हैं। नेक्स्ट है हेडलाइन, किसानों व मत्स्य पालकों की मदद को सहकारी संघों ने बढ़ाए हाथ।
कोविड 19 की महामारी से सबसे ज़्यादा परेशान किसान हैं। सब्ज़ी किसान और मत्स्य पालकों की मदद के लिए सहकारी महासंघों ने अपने हाथ आगे बढ़ाए हैं। ऐसी चुनौती से निपटने के लिए संघों ने प्राथमिक कृषि सहकारी समितियाँ और जिला सहकारी मार्कफेड को सक्रिय करने का निश्चय किया है। कोरोना वायरस के प्रकोप से बचने में सहकारी क्षेत्र की भूमिका को लेकर national cooperative union of India ने सहकारी महासंघों के प्रबंध निदेशकों के साथ बैठक की है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई बैठक में सभी को कोऑपरेटिव फेडरेशन के प्रतिनिधियों ने, ने कोऑपरेटिव डिजास्टर मैनेजमेंट फंड के गठन के प्रस्ताव पर अपनी सहमति जताई है। इसके गठन में सक्रिय लगभग एक लाख प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटी का सहयोग लिया जाएगा। एनसीक्यूआई के मुख्य कार्यकारी अधिकारी एन सत्यनारायण ने लॉकडाउन के दौरान सब्ज़ी किसानों और मत्स्य पालकों को होने वाली परेशानी का विस्तार से ज़िक्र किया है। लास्ट न्यूज़ है, पैरासीटामोल से बनी दवाओं के निर्यात को मंजूरी। सरकार ने पैरासीटामोल से बनी दवाओं के निर्यात से प्रतिबंध हटा लिया है। हालाँकि इस दौरान पैरासीटामोल एक्टिव यानी कच्चे माल के तौर पर प्रयोग होने वाले पैरासीटामोल के निर्यात पर प्रतिबंध बना रहेगा। विदेश व्यापार महानिदेशालय ने शुक्रवार को एक अधिसूचना में यह जानकारी दी है। रिस्ट्रिक्टेड की कैटेगरी में आने वाली दवाओं, वस्तुओं के निर्यात के लिए निर्यातकों को डीजीएफटी से लाइसेंस लेना अनिवार्य होगा। तो ये बिज़नेस पेज की चार न्यूज़ थी हमारे लिए। अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में हमारे लिए तीन आर्टिकल हैं। पहला आर्टिकल है सक्षम नेतृत्व और संयम की अद्भुत गाथा। जिस तरीके से लॉकडाउन में संयम दिखाया जा रहा है और एक कुशल नेतृत्व दिखाया जा रहा है भारत सरकार द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा, उस पर लिखा गया है ये आर्टिकल और ये आर्टिकल लिखा है भारत के वर्तमान रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। दूसरा आर्टिकल है तलाशनी होगी हिंसक आचरण की जड़ें। आखिर क्यों जो तबलीगी जमात के लोग हैं या फिर ऐसे इलाके हैं जहाँ मेडिकल स्टाफ और पुलिस सहयोग के लिए जाती है तो लोग वहाँ पर हिंसक हो जाते हैं। ऐसा क्या कारण है कि उन्हें हिंसक होना पड़ता है? तो इसी इन सब बातों पर लिखा गया है यह आर्टिकल और ये आर्टिकल लिखा है राजनीतिक विश्लेषक अवधेश कुमार द्वारा। और तीसरा आर्टिकल है राहत के उपाय। आरबीआई द्वारा एक लाख करोड़ रुपए का जो पैकेज मंजूर किया गया है, उसमें ये आर्टिकल उसी से रिलेटेड है। सबसे पहले हम अपना पहला आर्टिकल देख लेते हैं। पहला आर्टिकल है सक्षम नेतृत्व और संयम की अद्भुत गाथा।
कोरोना वायरस से उपजी महामारी कोविड 19 को और भी अधिक फैलने से रोकने की अप्रत्याशित चुनौती का सामना करते हुए देश ने अद्भुत एकजुटता एवं संयम का परिचय दिया है। जब पहली बार लॉकडाउन किया गया था तो यह इस देश में एक असंभव सा विचार प्रतीत हो रहा था, पर अब लोग स्वयं के साथ अपने साथी नागरिकों को भी कोरोना वायरस से बचाने के अपने संकल्प में दृढ़ प्रतिज्ञ हो गए हैं। देशवासियों ने इस महामारी के खिलाफ जैसी एकजुटता दिखाई है, वह विश्व इतिहास में अभूतपूर्व है। आने वाली पीढ़ियों को आश्चर्य होगा कि भारत जैसे विविधता वाले देश में यह आखिरकार कैसे संभव हो पाया है। यह सब देश में असाधारण नेतृत्व की बदौलत ही संभव हो पाया है। कोरोना का संक्रमण बेशक फैल रहा है, फिर भी हम विश्वास से भरे हैं, क्योंकि दुनिया के अन्य हिस्सों में संक्रमित रोगियों की निरंतर बढ़ती संख्या की तुलना में भारत में इसका प्रकोप काफ़ी सीमित है। यह इसलिए आश्चर्यजनक है क्योंकि भारत न केवल अधिक जनसंख्या घनत्व वाला एक विकासशील देश है, बल्कि यहाँ सार्वजनिक स्वास्थ्य से जुड़ी बुनियादी ढांचागत सुविधाएँ एवं संसाधन भी सीमित हैं। और अगर प्रति वर्ग एरिया की अगर हम लोग जनसंख्या की बात करें तो भारत उसमें और देशों के मुकाबले काफ़ी घना है। और यहाँ पर आबादी चीन के बाद सबसे ज़्यादा है। चीन में जिस तरीके से कोरोना वायरस का महामारी फैली है और वहाँ आंकड़े छुपाए जा रहे हैं, और भी देशों में जैसे अमेरिका हो गया, स्पेन, इटली, रूस, फ्रांस, ब्रिटेन, इसमें जिस तरीके से महामारी फैल रही है और बल्कि फैल चुकी है, इंडिया ने, भारत ने उस पर काफ़ी कंट्रोल किया है और जिस तरीके कंट्रोल भी किया है और लोगों ने भी इसमें पूरा सहयोग दिया है। भारत सरकार के दिशा निर्देशों का पालन किया जा रहा है। हाँ, कुछ लोग हैं जो इसका पालन नहीं कर रहे हैं। डर इसलिए भी बना हुआ है क्यों? क्योंकि पहली बात तो यहाँ पर आबादी बहुत है और यहाँ पर संसाधन, चिकित्सा संबंधी संसाधन बहुत सीमित हैं। प्रत्येक हज़ार लोगों पर कुछ सीमित ही बेड हैं, डॉक्टर हैं, स्टाफ नर्स हैं। इन सबको देखते हुए यहाँ पर स्थिति और भयावह हो सकती थी, जिस पर भारत सरकार ने अभी तक बहुत अच्छे तरीके से नियंत्रण कर रखा है। मोदी जी द्वारा देशवासियों से की गई अपील का अभूतपूर्व असर भी गौर करने लायक है। सबसे पहले डॉक्टरों एवं आवश्यक सेवा से जुड़े अन्य कर्मियों के प्रति कृतज्ञता प्रकट करने के लिए थाली और ताली पीटने और फिर देशवासियों को एकजुटता के प्रतीक के रूप में दीप जलाने की उनकी अपील का आकलन इन आयोजनों में, आयोजनों से हासिल वृहद परिणामों के संदर्भ में किया जाना चाहिए। गाँव और छोटे शहरों के लोगों की जागरूकता, विभिन्न कठिनाइयों के बावजूद सावधानियाँ बरतने की उनकी तत्परता और सकारात्मक नजरिए से चकित है।
हैं, इस पूरा विश्व इससे चकित है। प्रधानमंत्री पर लोगों का अडिग भरोसा ही है जिससे लॉकडाउन की कामयाबी सुनिश्चित हो पाई है। इसका मतलब यह नहीं है कि मुख्यमंत्रियों, जिला मजिस्ट्रेटों, कलेक्टरों, निगम आयुक्त आयुक्तों, स्वास्थ्य कर्मियों आदि द्वारा इस महामारी के खिलाफ लड़ाई में दिए गए योगदान को कमतर आंका जा रहा है। ये सब लोगों की भलाई सुनिश्चित करने के लिए अथक प्रयास कर रहे हैं। बिल्कुल नई तरह की इस लड़ाई में हमारे सशस्त्र बल, पुलिस और अर्धसैनिक बल भी कानून एवं व्यवस्था बनाए रखने के लिए जरूरतमंद लोगों की मदद करने में स्थानीय अधिकारियों का डटकर साथ दे रहे हैं। एक अन्य सराहनीय बात यह है कि प्रधानमंत्री ने हाशिए के लोग, दिहाड़ी मजदूरों, कामगारों और किसानों को भी प्राथमिकता दी है। विशेष पैकेज के साथ साथ अन्य ठोस उपायों की बदौलत सरकार यह सुनिश्चित करने के लिए सर्वोत्तम प्रयास कर रही है कि लॉकडाउन के आर्थिक बोझ की सर्वाधिक मार इन लोगों पर ना पड़े। दिहाड़ी मजदूर जो दिल्ली में थे या महाराष्ट्र में कहीं पर भी थे, जब उनके पास आय का संकट हुआ तो वो पलायन के लिए मजबूर हुए और वो अपने घरों को जाने लगे। लेकिन भारत सरकार द्वारा, राज्य सरकारों द्वारा ये अपील की गई कि आप जहाँ पर हैं वहीं रहें, जिस भी राज्य में हैं वहाँ की राज्य सरकारें आपके लिए उचित प्रबंध करेगी। दिल्ली सरकार ने प्रबंध किया भी, लग आज भी लगभग सात से आठ लाख लोगों को प्रतिदिन भोजन और ज़रूरत सामान मुहैया कराया जा रहा है। इसी तरीके से महाराष्ट्र में और कल की जो न्यूज़ है, कल अगर आपने न्यूज़ देखा हो तो कोटा में जो छात्र फंसे हुए थे, उन फंसे हुए छात्रों को घर वापस लाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने बसें भेजने का ऐलान किया है। और राजस्थान सरकार ने ये कहा है कि जब तक बसें नहीं आती हैं या जब तक उनके अभिभावक नहीं आते हैं, आप वहाँ पर अपने संस्था में या कहीं पर भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए रह सकते हैं और पूरा आपको खाने पीने का सामान और ज़रूरत के जो ज़रूरत सामग्री है वो राजस्थान सरकार द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। लेकिन बिहार सरकार ने इसका विरोध किया है। उनका ये कहना है कि अगर आप लोगों को ला रहे हैं या फिर वहाँ से लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, तो ये एक लॉकडाउन का उल्लंघन है। अब ये एक विरोधाभास हो सकता है कि या तो जो बच्चे हैं, जो स्टूडेंट हैं, उन्हें घर पहुंचाया जाए या फिर लॉकडाउन का पालन किया जाए। इसमें कोई शक नहीं है कि किसी भी देश के प्रमुख को उस अप्रत्याशित संकट से निपटने का कोई अनुभव नहीं है जिसका सामना अभी पूरी दुनिया कर रही है। अनुभव से भी कहीं अधिक महत्वपूर्ण मोदी जी के बुनियादी मूल्य और काम के प्रति उनका अटूट समर्पण भाव है। इसी कारण वह अक्सर स्वयं को प्रधान सेवक कहते हैं। उनकी बदौलत ही यह विनम्र चमत्कार संभव हो पाया है और एकजुट भारत प्रेरणादायक संयम के साथ कोरोना वायरस को धीरे धीरे परास्त करते हुए हर दिन और भी अधिक मजबूती के साथ उभर रहा है।
नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। तलाशनी होगी हिंसक आचरण की जड़ें। बीते दिनों उत्तर प्रदेश का मुरादाबाद और दिल्ली का जयप्रकाश नारायण अस्पताल एकदम से सुर्खियों में आ गया। मुरादाबाद का नवाबपुरा इलाका कोरोना हॉटस्पॉट बन गया है। वहाँ कोरोना से एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई है। उसके भाई को भी कोरोना हो गया है। ज़ाहिर है कि डॉक्टरों और स्वास्थ्यकर्मियों की टीम वहाँ के लोगों को क्वारंटाइन करने पहुँची थी। इस टीम पर भीड़ ने चारों ओर से भीषण हमला कर दिया। छतों से पत्थरों, ईंटों की बरसात हुई। एंबुलेंस से खींचकर स्वास्थ्य कर्मियों को पीटा गया। इस हमले में एक डॉक्टर सहित पाँच स्वास्थ्यकर्मी घायल हुए। कुछ किसी तरह जान बचाकर भागे। दूसरी घटना का गवाह बना दिल्ली का जेपी अस्पताल। यहाँ कोरोना मरीजों ने नर्सों और महिला डॉक्टरों के साथ अभद्रता की और जब उनके पुरुष साथी डॉक्टर बीच में आए तो मरीजों ने ऐसी स्थिति पैदा कर दी कि उन्हें ड्यूटी कक्ष में घुसकर जान बचानी पड़ी। वे अंदर बंद थे और मरीज़ मिलकर दरवाजे को धक्का दे रहे थे। इस तरह की घटनाएँ देश के कुछ और हिस्सों में भी हो चुकी हैं। वाकई में अगर ये न्यूज़ आप पढ़ें या फिर अगर आप सुन रहे हैं तो फिर आप समझिए कि क्या स्थिति है। ये वही स्वास्थ्यकर्मी हैं जो उन लोगों को बचाने के लिए गए थे, किसी को पकड़ने के लिए नहीं गए थे, ना पुलिस पकड़ने के लिए गई थी। ये सिर्फ़ उनके उपचार के लिए गए थे कि ताकि आपको क्वारंटीन किया जाए, आपका परिवार आपसे बच सके। मतलब अब आप, आपके ही परिवार को आपसे दिक्कत है, यानी जोखिम है, तो वो सिर्फ़ आपके परिवार को बचाने के लिए गए थे। लेकिन इनके दिमाग में क्या उपज है, क्या इनको समझाया गया है या क्या इनकी सोच है कि इन्होंने उन्हीं स्वास्थ्य कर्मियों पर हमला कर दिया जो इन्हें बचाने गए थे। वो बात अब जब मीडिया में आई और उत्तर प्रदेश सरकार ने इसका संज्ञान लिया तो अब उन पर गंभीर धाराएँ लगाई गई हैं और जब गंभीर धाराएँ लग गई, महिलाओं को पकड़ा गया, उन पर आरोप लगाए गए, एफआईआर की गई, तो वही इलाका नवाबपुरा, वही इलाका जो अभी तक ईंटें बरसा रहा था, फिर जब स्वास्थ्यकर्मी गए तो उन पर फूल बरसाया जा रहा था। यानी जब तक आप पर कार्रवाई ना की जाए तब तक आप सुधरेंगे नहीं। ये स्पष्ट इस पूरे प्रकरण से तो यही स्पष्ट होता है। आखिर जान बचाने वालों के खिलाफ इस तरह की हिंसक प्रवृत्तियाँ क्यों पैदा होती हैं? इस पर विचार इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर कोरोना प्रकोप आरंभ होने से अब तक स्वास्थ्यकर्मी और पुलिसकर्मियों पर हमले की घटनाओं की सूची बनाएँ तो वह इतनी लंबी हो जाएगी कि जो इन घटनाओं से परिचित नहीं है उनके लिए उन पर सहसा विश्वास करना कठिन होगा। दुनिया में एकमात्र भारत ऐसा देश है जहाँ इस तरह की घटनाएँ हो रही हैं। मसलन इसकी भी जाँच होनी चाहिए कि उन्होंने हमला क्यों किया, आखिर इस कुतर्क का क्या जवाब हो सकता है। हिंसा को किसी सूरत में वाजिब कैसे ठहराया जा सकता है और वह भी उनके खिलाफ जो आपकी जान बचाने जा रहे हैं। हिंसा की एक घटना के बाद लगता है कि दूसरी जगह ऐसा नहीं होगा, लेकिन फिर कहीं ना कहीं पत्थरबाजी हो जाती है। लगता है कि पत्थरबाजी का सिलसिला कश्मीर घाटी से होते हुए देश भर में विस्तारित हो चुका है।
क्योंकि अभी तक हम लोग सिर्फ़ कश्मीर में ही पत्थरबाजी सुनते थे, लेकिन अब स्वास्थ्यकर्मी और मेडिकल स्टाफ, यानी इन सभी पर पुलिस पर भी पत्थर बरसाए जा रहे हैं। निसंदेह मुस्लिम समुदाय में ऐसे लोग हैं जो इन हरकतों को सही नहीं मानते हैं। आखिर ज़्यादातर मस्जिदों ने अपने दरवाजे सामूहिक नमाज़ के लिए बंद कर दिए हैं, किंतु मोदी के अंध विरोधियों की पूरी जमात विरोध में है। मुस्लिम समुदाय का उदारवादी तबका इससे चिंतित है, किंतु वह भी भय से इन तत्वों की निंदा करने या विरोध करने से बच रहा है। सलमान खान जैसे साहसिक कम ही हैं जो बिना किंतु परंतु के इन तत्वों को धिक्कार रहे हैं और जोकर बोल रहे हैं। इन तत्वों ने कोरोना संकट को तो बढ़ाया ही है, कोरोना से लड़ाई को भी कठिन बना दिया है। चूँकि इस संकट से निकलने के बाद भी ऐसे तत्व दूसरी तरह की हरकतें कर सकते हैं, इसलिए इस विष वृक्ष को कैसे खत्म किया जाए इसका रास्ता तलाशना ज़रूरी है। नेक्स्ट आर्टिकल है, राहत के उपाय। रिज़र्व बैंक ने देश की अर्थव्यवस्था को महामारी कोविड 19 के दुष्प्रभावों से बचाने के लिए जिन उपायों की घोषणा की है, उनका आमतौर पर स्वागत हुआ है, लेकिन बात तब बनेगी जब इन उपायों का सकारात्मक असर ज़मीन पर दिखाई देगा। रिज़र्व बैंक की ओर से उठाए गए कदमों से पूंजी बाज़ार में नकदी की उपलब्धता तो आसान होगी, लेकिन इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती है। कोरोना वायरस से उपजी महामारी के पाँव पसारने से पहले ही भारतीय अर्थव्यवस्था सुस्ती के दौर से गुजर रही थी। रिज़र्व बैंक ने बैंकों को कर्ज वितरण के लिए प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से रिवर्स रेपो रेट में कटौती करने के साथ ही एनपीए से संबंधित प्रावधानों में भी ढील दी है। इससे बैंकों को कर्ज देने में आसानी अवश्य होगी, लेकिन देखना यह होगा कि कोरोना कर्ज लेकर अपना उद्यम बढ़ाने के लिए आगे आते हैं या नहीं। वे तो तभी उत्साहित होंगे जब मांग बढ़ेगी। मौजूदा माहौल में मांग बढ़ना आसान नहीं होगा, क्योंकि कामकाज ठप है और लोग घर पर बैठे हैं। बहुत से लोग अपने आर्थिक भविष्य को लेकर भी चिंतित हो उठे हैं। ऐसे माहौल में मांग बढ़ाना किसी चुनौती से कम नहीं है, लेकिन इन चुनौती का सामना करने के अलावा और कोई उपाय भी नहीं है। तो ये एडिटोरियल पेज के तीन आर्टिकल थे हमारे लिए इंपॉर्टेंट। और अब नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज है स्पोर्ट्स पेज। स्पोर्ट्स पेज में दो न्यूज़ है हमारे लिए। पहली न्यूज़ है लेवर कप 2020 तक स्थगित। लेवर कप का चौथा सत्र जो 25 से 27 सितंबर 2020 को होना था, उसे 2021 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। इस टूर्नामेंट को रोजर फेडरर की मैनेजमेंट कंपनी टीडी गार्डन ने शुरू किया था। अब यह टूर्नामेंट 24 से 26 जुलाई 2021 को खेला जाएगा। फेडरर ने कहा है कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि लेवर कप को एक साल के लिए स्थगित कर दिया गया है।
दूसरी न्यूज़ है टी ट्वेंटी विश्व कप पर उचित समय पर फैसला लेंगे, ये बोला है आईसी आईसीसी ने। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने कहा है कि वह कोरोना वायरस के चलते टी ट्वेंटी विश्व कप पर फैसला लेने के लिए जल्दबाजी में नहीं है और अपनी व्यापक आपात योजना के अंतर्गत सभी विकल्पों की तलाश में जुटा है। टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन 18 अक्टूबर से 15 नवंबर तक ऑस्ट्रेलिया में किया जाना है, लेकिन इस वैश्विक संकट के कारण सभी खेल प्रतियोगिताएँ या तो स्थगित हो रही हैं या रद्द हो रही हैं, जिससे इस टूर्नामेंट के आयोजन पर भी अनिश्चितता बनी हुई है। ऑस्ट्रेलिया ने इस बीमारी से बचने के लिए अपनी सीमाएँ सील की हुई हैं और यात्रा पर पाबंदी लगाई हुई है। ऐसी अटकलें लगाई जा रही हैं कि टी ट्वेंटी विश्व कप को भी अगले साल स्थगित किया जा सकता है। ये स्पोर्ट्स पेज की दो न्यूज़ थी। अब आज के पॉइंट्स देख लेते हैं। पहला पॉइंट है, अर्थ संकट टालने के लिए आरबीआई ने एक लाख करोड़ का दूसरा पैकेज दिया है। चीन से आई तिरसठ हजार पीपीई किट गुणवत्ता जाँच में फेल, एक लाख सत्तर हजार पीपीटी किट आई थी जिसमें तिरसठ हजार पीपी पीपीई किट गुणवत्ता जाँच में फेल हो गई है। अमेरिका में तीन चरणों में खोला जाएगा खोला जाएगा अर्थव्यवस्था, लेकिन पिछले 24 घंटे में वहां पर 4500 लोगों की जान कोरोना वायरस के कारण चली गई है। मुद्रा कोष ने पाकिस्तान को फिर दिए 1.4 अरब डॉलर। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर 200 से ज्यादा दिन बिताने के बाद तीन अंतरिक्ष यात्री धरती पर लौट आए हैं। रूस का सोयुज यान तीनों अंतरिक्ष यात्रियों को लेकर शुक्रवार सुबह कजाकिस्तान के देझेक जो देझेक कजान इलाके में उतरा है। कृषि उपज को मंडी तक पहुंचाएगा किसान रथ, ये एक ऐप है। और लास्ट आर्टिकल न्यूज़ है, पॉइंट है, पैरासीटामोल से बनी दवाओं के निर्यात को मंजूरी। तो ये आज के पॉइंट्स थे, अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये आज का यानी 18 अप्रैल 2020 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।